नमस्कार पशुपालक साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel पशुपालन_हेल्पलाइन में। पशुपालक भाइयों, आज हम बात करेंगे थारपारकर गाय के ऊपर। तो जो मेरे पशुपालक भाई dairy farming का काम करना चाहते हैं या वो पहले से कर रहे हैं और कोई गाय अपने बाड़े के अंदर ऐड करना चाहते हैं, तो एक बार आप थारपारकर गाय के बारे में थोड़ा सा विस्तृत जानकारी प्राप्त कर लें साथियों। यह गाय एक ऐसी गाय है साथियों जो हर मौसम के अंदर अपने आप को ढाल लेती है। अगर ज़्यादा सर्दी है और ज़्यादा गर्मी है तो मान लो दूध देने वाली गाय के ऊपर इसका कोई भी असर नहीं पड़ता। साथियों, आज हम बारीकी से जानकारी लेंगे थारपारकर गाय के ऊपर, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथियों, सबसे पहले आपको बता दें कि थारपारकर गाय हैं जो राजस्थान के जैसलमेर, बाड़मेर और श्री गंगानगर के अंदर ज़्यादातर पाई जाती है। और श्री गंगानगर से जैसे ही हम बीकानेर की तरफ चलते हैं तो लूणकरणसर के अंदर सबसे ज़्यादा ये गाय पाई जाती है। लूणकरणसर के अंदर इस गाय के ज़्यादा झुंड देखने को मिलते हैं साथियों। हम इसकी पहचान कैसे करेंगे कि यह थारपारकर गाय है, तो जैसे आपको साइड स्क्रीन के ऊपर फोटो के अंदर दिखाई दे रहा है, इसका माथा चौड़ा होता है, चपटा होता है, सींग होते हैं जो इसके मुठिया आकार के होते हैं, ज़्यादा मोटे नहीं होते और ज़्यादा लंबे भी नहीं होते साथियों। और जो इसकी थुई का एरिया होता है साथियों, ये हल्का सा ग्रे कलर का होता है। बाकी ये गाय आपको पूरी वाइट मिलेगी, बस जो इसका थुई का इलाका है और कंबल है जो नीचे लटकने वाला, ये आपको हल्का सा ग्रे दिखाई देगा। और एक आपको अहम जानकारी देता हूँ साथियों, जैसे ही सर्दी बढ़ती है तो आप देखेंगे कि यह गाय हल्की हल्की ग्रे कलर में आपको दिखाई देने लग जाएगी, और जैसे ही गर्मी बढ़ रही है तो ये प्योर बिल्कुल वाइट शाइनिंग देती हुई आपको नज़र दिखाई देगी। आगे साथियों आपको बताएं कि इस गाय के दूध की बात करें अगर हम, तो साथियों इसका जो दूध का फैट होता है वो 4.8 से 5 पॉइंट तक रहता है साथियों। और जो इसका एक लैक्टेशन के अंदर दूध देने का पूरा अगर एक अनुमानित जो देखा गया है साथियों, 4000 लीटर से लेकर 4500 लीटर तक भी इसका एक ब्यात के अंदर मिल्क रिकॉर्ड किया गया साथियों। वैसे आमतौर पे यह गाय 3500 से लेकर 4000 तक दे देती हैं। अगर जो गायें अच्छी फीड वगैरह पे और अच्छे डाइट प्लान के हिसाब से रखी जाती हैं, वो गायें अच्छा दूध दे देती हैं। अगर बात करें साथियों इसके ड्राई पीरियड की, तो यह गाय ब्याने से 8-9 महीने तक अच्छी क्वालिटी में दूध देती रहती है। और कुछ एक dairy farmer भाइयों का जो हमें सुझाव आया है और जो हमने बारीकी से जानकारी प्राप्त की इसकी, उसमें हमें देखने को मिला है जब तक ये गाय गाभण होती है या बात करें हम नया दूध होती है, जब तक यह पीक लेवल पे अपने दूध को रखती है। जैसे ही ये गाय प्रेग्नेंट हो गई उसके बाद ये हल्का सा अपना मिल्क प्रोडक्शन को थोड़ा सा डाउन कर देती है और दूध के अंदर फैट में कोई फ़र्क नहीं आता साथियों इसके कि वहाँ सर्दी ज़्यादा है या गर्मी ज़्यादा है। और इसके दूध की बात करें साथियों हम, तो इम्यूनिटी के लिहाज से अगर देखें तो इसका दूध सौ पर ही है साथियों। सबसे ज़्यादा इसके दूध की मांग वहीं की जाती है जहां जो बच्चे एथलीट होते हैं वो थारपारकर गाय का दूध ज़्यादा मतलब अपने यूज़ में लेते हैं। और छोटे बच्चों की जहां इम्यूनिटी कमज़ोर होती है और उनको गाय का दूध बताया जाता है, वहां थारपारकर गाय का दूध ज़्यादातर दिया जाता है। और बात करें जो आजकल हमारे पशुपालन के अंदर साथियों आपने देखा होगा कि 1.5 लाख रुपए की भैंस, 3 लाख रुपए की भैंस, 2 लाख रुपए की गाय जो अच्छे नामी ग्रामी फार्मर हैं वह थारपारकर गाय के दीवाने होते हैं साथियों। आपको बताऊं कि दो दो लाख रुपए तक की भी थारपारकर गाय एक अच्छे फार्मर के घर पे बंधी हुई है तो वहां आपको इसका रेट देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें साथियों, अगर हम इस गाय की और बारीकी से जानकारी लेना चाहते हैं तो श्री गंगानगर से सूरतगढ़ जब हम जाते हैं साथियों, तो सूरतगढ़ में जस्ट एंट्री करने से पहले थारपारकर ब्रीडिंग फार्म के आपको भारतीय सरकार का एक उपकरण मिलेगा। वहाँ पे आप देखेंगे कि आपको अच्छी अच्छी नस्ल बताई जाएंगी, सारी बारीकियां दी जाएंगी थारपारकर गाय के ऊपर। और जो भाई हमारे अगर मान लो थारपारकर का बुल लेना चाहते हैं तो वहाँ आपको आसानी से इसका बुल भी मिल जाता है साथियों। अगर बात करें हम इसके बुल की, तो जो इसका बुल का वेट होता है औसतन वो साढ़े चार सौ से पाँच सौ के जी तक मिलता है साथियों। और जो भारी भरकम वेट उठाने के लिए मालवाहक के रूप में जहां बैलों को प्रयोग में लिया जाता है साथियों, जो किसान भाई बैल रखते हैं वो थारपारकर का अगर बैल रखेंगे तो ज़्यादा उनको कामयाबी मिलेगी साथियों। आपको बताऊं कि यह बुल ऐसे होते हैं कि हर मौसम के हिसाब से अपने आप को ढाल लेते हैं और भारी भरकम वेट उठाने में इनको कोई दिक्कत नहीं होती। इनकी इम्यूनिटी पावर भी ज़्यादा सभी गायें से अगर तुलना की जाए तो थारपारकर की ज़्यादा इम्यूनिटी मिलती है साथियों। आपको और एक खास बात बता देता हूँ साथियों थारपारकर के बारे में, जब आज बात चली रही है तो आपको पूरी बातें बताते हैं साथियों कि थारपारकर गायें हम रखी हुई है मान लो हमने, और एक साहिवाल और एक एचएफ गाय हमने रखी है, तो आप देखना इम्यूनिटी के मामले में थारपारकर गाय दी बेस्ट है साथियों। अभी पीछे जब लंपी का दौर आया था तो थारपारकर के अंदर बिल्कुल भी लंपी देखने को नहीं मिली। क्या हुआ कि इक्का दुक्का गायें कहीं पे है तो उसके अंदर मान लो कोई नॉर्मली मिल गई तो मिल गई, नहीं तो ज़्यादातर बात करें तो राजस्थान के अंदर थारपारकर गाय के अंदर बिल्कुल भी लंपी देखने को नहीं मिली साथियों। तो इससे पता चलता है कि यह गाय इम्यूनिटी के मामले में कितनी स्ट्रॉन्ग है। बस एक थोड़ी सी बात ध्यान रखने वाली ये है कि हम इसको अपने dairy farm के अंदर लेके आ रहे हैं तो यह गाय थोड़ी सी कॉस्टली साबित हो जाती है। अगर बात करें पैसों के लिहाज से देखें तो आपको आसानी से नहीं मिलेगी थारपारकर गाय। अगर मिले भी तो इसकी मिक्स ब्रीड मिलेगी आपको। प्योर अगर थारपारकर आपको लेनी है तो साथियों आप ध्यान रखें कि अस्सी हज़ार से और लाख रुपए के ऊपर तक ही आपको कहीं ना कहीं ये गाय मिलेगी और बड़ी आसानी से भी नहीं मिलती साथियों। अगर बात करें गंगानगर के एरिए में तो गंगानगर से लेके हम जाते हैं बीकानेर की तरफ तो ये गाय हमें मिल जाती है। जैसलमेर बाड़मेर में भी ये गाय मिल जाती है साथियों। हरियाणा के अंदर कुछ भाई हमारे हमारे पास मैसेज आते रहते हैं, तो हरियाणा की तरफ अगर आप देखना चाह रहे हैं इस गाय को तो फतेहाबाद और सिरसा के बीच का जो एरिया है भट्टू वाली साइड में, वहाँ आपको ये गाय मिल जाती है साथियों। यूपी में बात करें साथियों तो यूपी में कुछ एक एरिया में मुजफ्फरनगर के आसपास ये गायें ज़्यादा देखने को मिल जाती है साथियों। तो आपको वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें साथियों और अपने पशुपालक भाइयों के पास शेयर जरूर करें साथियों।